देखिए, बसपा वोट के लिए जातिगत सम्मेलन करती है। भारतीय जनता पार्टी के संगठनात्मक ढांचे में हमारे यहाँ पहले से भारतीय जनता पार्टी के जो संगठनात्मक ढांचे हैं उसमें महिला मोर्चा के अंदर हम स्पेसिफिक मोर्चों पर काम करते हैं। उसमें महिला मोर्चा है, उसमें अनुसूचित मोर्चा है, उसमें अनुसूचित जनजाति मोर्चा है, उसमें पिछड़ा मोर्चा है, उसमें अल्पसंख्यक मोर्चा है, उसमें युवा मोर्चा है और विभिन्न मोर्चों के माध्यम से हम विभिन्न स्पेसिफिक वर्ग में अपने सरकार के किए गए कामों को हम लेके जाते हैं। हम अनुसूचित मोर्चे में भी जाते हैं, हम पिछड़े वर्ग में भी जा रहे हैं, हम अल्पसंख्यक वर्ग में भी जा रहे हैं और विभिन्न आयामों को लेके हम विभिन्न कार्यक्रमों को विभिन्न समाज के लोगों के बीच में जाते हैं और हम सरकार की उपलब्धियों को बताते हैं। ये बताना और उनके बीच में जाना और अपने किए गए कामों को उनके सामने रखना, ये कहीं से कोई अपराध भी नहीं है और कोई अनैतिक भी नहीं है। और प्रलोभन देना है और लोगों को अपने साथ रखना, ये samajwadi party और पिछली दिनों की सरकारों का खेल रहा है। भारतीय जनता पार्टी इसमें विश्वास नहीं रखती है। हम किसी का दुरुपयोग नहीं करते, हम किसी का हक नहीं मारते और हम किसी को अनावश्यक परेशान भी नहीं करते। सबका साथ सबके विकास का नारा है और जो जिस कैटेगरी में आता है उसको उस कैटेगरी का आवास मिला है। ये आरोप लगाना कि हम आवास दे रहे हैं। और ये दूसरी चीज मैं और कहूँगा कि वो आवास राज्य संपत्ति का है, उत्तर प्रदेश की जनता का है। वो आवास न मुलायम सिंह का है, न मायावती का है, न अखिलेश यादव का है, न हमारा है, न किसी और का। सरकारी संपत्ति उत्तर प्रदेश की 22 करोड़ की जनता की गाढ़ी कमाई का पैसा है और जो भी इंटाइटल होगा वो उसको उस तरह के कैटेगरी का आवास मिलेगा।